एक समय की बात है, एक छोटी से गाव में एक बड़ा सुन्दर आम का पेर था। ये पेर अपने उचे और सुन्दर शाखाओं से पूरे गाव को च्छाव देता था। इस पेर पर हर साल अनेक सारे पके हुए आम लगते थे जो इस गाव के लोगों के लिए एक मिथा तोफ़ा होते थे। एक बार गर्मियों का मौसम आते ही इस पेर पर बहुत सारे नयाम उपने लगे। आमों की मस्त खुश्बू गाव में भर गई और लोगों की उचसुकता और बढ़ गई। सभी लोग बस एक ही बात सोचने लगते आम कब पकेंगे। बड़े तो सबर कर लेते हैं पर बच आमों की खुश्बू में खो जाता था। बच्चा ने देखा कि आम पर थोड़े भूरे रंग के धब्बे देख रहे थे इसलिए उसने सोचा कि लगता है आम पक गए हैं और अब मुझे इन आमों को तोड़कर तुरंद खा लेना चाहिए लेकिन जब वहाम को चबाने ल लगे। उस पेल के पास एक बुलिया बैठी रहती थी जिसे भी आम बहुत पसंद थे। परन्तु वह आम को तब खाना चाहती थी जब वह पूरी तरह पक जाते। बुलिया बहुत सयमित थी और उसने बच्चों को समझाने के लिए अपने घर फ्रूट पार्टी पर बु ना चाहिए। बुलिया बच्चों को समझाया कि यहाम अभी अपनी पूरी स्वादिष्टा और मिथास तक नहीं पहुँचे हैं जो केवल पके हुए आमों में होती है। अगर हमें इन फलों का पूरा आनन लेना है तो हमें इन्हें समय देना ही होगा और सबर रखना ही हो तब गाव के सब बच्चों ने और बड़ों ने मिलकर मीठे मीठे आमों का स्वाद लिया और खूब मजे किये। यह कहानी हमें एक महत्वपून सबक सिखाती है सब्र की महत्वता। हम अक्सर जल्गबाजी में पढ़ जाते हैं और चीजों को अधूरा छोड़ देते हैं सब्र हमें सहनशीलता और धैर्य का संकेत देता है और हमें अच्छे नतीजों का इंतजार करने की कला सिखाता है। जब हम कुछ पाने के लिए इंतजार करते हैं तो हमारी मेहनत और सब्र का फल हमें मिठास और सफलता की रूप में मिलता है। इस गाव में वास करने वाले लोग ने ये सबक सीखा और जब वहाम पूरी तरह पक गया तो सब ने उसे बड़े आनम के साथ खाया और इस अनुभख से उन्हें अपनी जिंदगी में सब्र और धहरे की एक महत्वपून जरूरत का एहसास हुआ